तेरह फरवरी को कुंभ राशि में बनने जा रही है सूर्य और शनि की युति। कुछ राशियों को मिलेंगे शुभ फल, लेकिन कई राशियों को रहना होगा सावधान। कुछ राशियों की बढ़ जाएँगी मुश्किलें। शनि और सूर्य में हमेशा रहता है छत्तीस का आंकड़ा।
सभी दर्शकों को मेरा गुरमीत बेदी का नमस्कार। तेरह फरवरी को कुंभ राशि में सूर्य और शनि की युति बनने जा रही है, यानी दोनों ग्रह एक साथ कॉम्बिनेशन बनाएँगे। ये कॉम्बिनेशन कुछ राशियों के लिए बिल्कुल भी शुभ नहीं होगा और उन्हें विशेष रूप से सावधान रहना होगा, जबकि कुछ राशियों पर इन दोनों ग्रहों की विशेष कृपा बरसेगी। किन राशियों को सावधान रहना है, किन राशियों पर दोनों ग्रह मेहरबान रहेंगे, ये मैं आज की पोस्ट में आपको बताने जा रहा हूँ, इसलिए इस पोस्ट को अंत तक जरूर देखिएगा। और जिन्होंने मेरा पेज अभी तक फॉलो नहीं किया है वो कृपया जरूर मेरे पेज को फॉलो कीजिएगा। मैं ये बताना चाहूँगा कि हमारे नवग्रहों में सूर्य और शनि का बहुत ही महत्व है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि को न्यायाधीश या दंडाधिकारी माना गया है। इसके पीछे यह मान्यता है कि शनिदेव किसी भी तरह के अन्याय या गलत बात को बर्दाश्त नहीं करते और ऐसा करने वालों को उनके गुस्से का शिकार होना पड़ता है। जबकि सूर्य को संसार में, ज्योतिष में संसार की आत्मा कहा जाता है। साथ ही इन्हें पिता का दर्जा भी दिया गया है। सूर्य हमारे मान सम्मान के प्रतीक होते हैं। जिस व्यक्ति की कुंडली में सूर्य मजबूत स्थिति में होते हैं उस व्यक्ति को समाज में यश और मान की प्राप्ति होती है। ये एक ऐसे ग्रह हैं जो कभी वक्री गति नहीं करते, यानी उल्टी चाल नहीं चलते। सूर्यदेव को प्रत्यक्ष देवता भी कहा जाता है, जो हमें प्रतिदिन दर्शन देते हैं। शास्त्रों में इनकी उपासना से मिलने वाले शुभ फलों की एक लंबी फेहरिस्त है। वैदिक ज्योतिष में सूर्य को शनि का शत्रु कहा गया है। शनिदेव सूर्य के पुत्र हैं, लेकिन इसके बावजूद शनि और सूर्य में हमेशा छत्तीस का आंकड़ा रहता है। शनि जिस तुला राशि में उच्च के होते हैं, वहीं सूर्य जो है वो तुला राशि में नीच के हो जाते हैं। इसी तरह सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं तो शनिदेव मेष राशि में नीच के हो जाते हैं। अगर किसी की कुंडली में सूर्य शनि की युति हो या दोनों ग्रह एक दूसरे को देखते हो तो जातक के जीवन में थोड़ा स्ट्रगल रहता है। दरअसल सूर्य ग्रहों के राजा है और शनि की उनसे शत्रुता के कारण सूर्य अपना फल नहीं देते, जिस वजह से जातक को मान सम्मान के लिए बहुत इंतजार करना पड़ जाता है। इसके अलावा ये युति पिता को कष्ट देने वाली भी मानी गई है। गोचर में भी सूर्य और शनि की युति एक बड़ी घटना होती है, जिसका प्रभाव सभी बारह राशियों पर पड़ता है। सूर्य तेरह फरवरी को सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट पर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, जहां पर पहले से शनि विराजमान होंगे। ऐसे में सूर्य शनि की युति जो है वो कुंभ राशि में बनेगी। ये युति जो है ये तेरह फरवरी को बनेगी और चौदह मार्च तक प्रभावी रहेगी। उसके बाद सूर्य जो है वो मीन राशि में प्रवेश कर जाएँगे। दूसरी ओर दोनों ग्रहों की सप्तम दृष्टि सिंह राशि पर होगी, जिससे राजनीति में भी बड़ा परिवर्तन दिखाई देगा। इस गोचर से कुछ राशियों को बेहद लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है और किन राशियों को लाभ हो रहा है, कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं, ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। पहली राशि मेष राशि है।
मेष राशि के जातकों के लिए सूर्य पंचम और शनि दशम लाभ के स्वामी होते हैं। दोनों ग्रहों की युति मेष राशि के जातकों के लिए लाभ स्थान में होगी। इस भाव से व्यक्ति की आय देखी जाती है, उसके आय के सोर्सेज देखे जाते हैं। दोनों ग्रहों की जो संयुक्त दृष्टि है आपके पंचम भाव पर होगी। इस युति के कारण मेष राशि के जातकों को राजयोग के समान फल मिलने वाले हैं। इस समय आपके भाई और मित्रों से आपको मदद प्राप्त होगी। सरकार के साथ काम कर रहे लोगों के समय जबरदस्त सफलता मिलने वाली है। इस समय आप अपना खुद का काम शुरू करने के आपको मौके मिलेंगे। तेल, लोहे और खनन से जुड़े कामों में आपको सफलता मिलेगी। दूसरी भाग्यशाली राशि कन्या राशि है। कन्या राशि के जातकों के लिए सूर्य बारहवें और शनि पंचम छठे भाव के स्वामी होते हैं। दोनों ग्रहों की युति कन्या राशि के लिए अब छठे भाव में होगी। इस राशि के जातकों के लिए सूर्य और शनि दोनों विपरीत राजयोग का फल प्रकट करने वाले हैं। दोनों ग्रहों का संयुक्त प्रभाव बारहवें भाव पर पड़ेगा। इसके प्रभाव से विदेश में काम कर रहे जातक सफलता प्राप्त करने वाले हैं। इस समय आपको किसी बड़ी नौकरी का ऑफर आ सकता है। दोनों ग्रहों के प्रभाव से आपके शत्रुओं का नाश होगा। इस समय आपको सरकार से लाभ प्राप्त हो सकता है। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे जातकों को अच्छी सफलता मिल सकती है। और अगली भाग्यशाली राशि जो है वो धनु राशि है। धनु राशि के जातकों के लिए सूर्य नवम भाव, वहीं शनि दूसरे और तीसरे भाव के स्वामी होते हैं। दोनों ग्रहों की युति धनु राशि के तीसरे भाव में होगी। इस भाव से जातक के साहस, पराक्रम का विचार किया जाता है। दोनों ग्रहों का संयुक्त प्रभाव आपके भाग्य स्थान पर होगा। इस गोचर में आपको यात्राओं से लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस समय आपका कॉन्फिडेंस, आपका साहस, आपका पराक्रम काफी बड़ा हुआ रहने वाला है। आपकी वाणी के प्रभाव से आपके कार्य सिद्ध होंगे। इस समय आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलने के योग बने हुए हैं। किसी धार्मिक यात्रा के माध्यम से कोई बड़ी डील भी हो सकती है। पिता की ओर से धन की मदद मिल सकती है। मैं अब दर्शकों को बताना चाहूंगा कि शनि और सूर्य की युति के दौरान कुछ राशियों को सावधान भी रहना होगा, क्योंकि उन्हें कोई खास अच्छे नतीजे नहीं मिलेंगे। ऐसी पहली राशि वृषभ राशि है जिसे सावधान रहना होगा। वाहन चलाते समय थोड़ा सावधानी जरूर बरतें, वाणी पर थोड़ा कंट्रोल रखें, वरना रिश्तों में खटास आ सकती है। दूसरी राशि मिथुन राशि है। मिथुन राशि वालों के लिए शनि और सूर्य का कॉम्बिनेशन निम्न फलदायी साबित हो सकता है। हालांकि जो बिजनेस वर्ग के लोग हैं उनको थोड़ा सावधान रहना है और बिजनेस में नुकसान से बचने के लिए पार्टनर का साथ मिलना जरूरी है। स्वास्थ्य को लेकर के बरती जाने वाली लापरवाही आपके लिए हानिकारक भी साबित हो सकती है। तीसरी राशि से सावधान रहने की जरूरत है वो कर्क राशि है। सूर्य शनि की युति से कर्क राशि वालों की थोड़ी दिक्कतें बढ़ सकती हैं। इन दोनों ग्रहों के मिल जाने से कर्क राशि वालों के धन पर प्रभाव पड़ने वाला है। इस दौरान शनि ढैया का फल भी देंगे। वहीं इस समय कर्क राशि के जातकों को चोट चपेट से सावधान रहना होगा। किसी दुर्घटना की आशंका भी बनी रहेगी। वाणी पर संयम रखें। बिजनेस वर्ग से लोग जुड़े लोग पैसों के लेन देन में सावधानी दिखाएं। वाद विवाद और लड़ाई झगड़े से सावधान रहें। चौथी राशि जिसे सावधान रहना है वो वृषभ राशि है, वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि वालों के लिए भी दो दुश्मन ग्रहों का एक साथ होना भारी पड़ेगा। माता का स्वास्थ्य का बहुत ज्यादा ख्याल रखना होगा।
इस राशि के जातकों पर शनि की ढैया चालू है, मानसिक तनाव बढ़ सकता है, बिजनेस में गिरावट आ सकती है, इन्वेस्टमेंट से संबंधित निर्णय थोड़ा सोच समझकर आपको लेने होंगे। कार्यस्थल पर अपने जो कोलीग हैं, जो सहकर्मी हैं, उनके साथ संबंधों में थोड़ा परेशानी आ सकती है। चौथी राशि जिसे सावधान रहने की जरूरत है वो मकर राशि है। मकर राशि के जातकों के लिए शनि व सूर्य का गोचर शुभ साबित नहीं होगा। ऐसे में इस राशि के जातकों को किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट करने से पहले थोड़ा सोच विचार कर लेना चाहिए। धनहानि का नहीं तो सामना करना पड़ सकता है, कुछ कामों में रुकावटें आ सकती हैं, लेकिन परेशान ना हो, आने वाले समय में जरूर सफलता मिलेगी। पांचवी राशि जिसे सावधान रहना है वो कुंभ राशि है। कुंभ राशि में ही सूर्य व शनि की युति होने की वजह से सबसे ज्यादा नेगेटिव प्रभाव कुंभ राशि के जातकों पर पड़ सकता है। जो जातक इस समय नया व्यापार शुरू करने बारे सोच रहे हैं उन्हें थोड़ा सावधान रहना होगा। सेहत का सबसे ज्यादा ख्याल रखें, दाम्पत्य जीवन में तनाव बढ़ सकता है। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। मेरे पेज से जुड़े रहिए, मेरे पेज को फॉलो करते रहिए। मैं गुरमीत बेदी।